इस समेहम अयोध्या के लतामंगेशकर चोक पर हैं और आज कोहरे की वजह से यहाँ पर धुंद बेहद ही जादा है विजुबिलिटी बहुत ही कम हो चुकी है आज यहाँ पर मुख्यमंतरी योगी आदितनात पहुँच रहे हैं रामकथा पार्क पर पहुँचेंगे और उसके बाद वो हनवान गड़ी के दर्शन करने जाएंगे जिसके बाद वो रामलला के दर्शन करेंगे और उसके बाद प्रधान मंतरी से जुड़े हुए जो प्रस्तावित कारिकरम है उसको लेकर इस्थलियों का जो जाइजा लें आप देख सकते हैं कि किस तरीके से तमाम पुलिस फोर्स जो है वो यहां पर मौझुद है यहां से कुसदूर आगे ही रामकथा पारक है। पुलिस लगतार यहां पर लगी हुई है चाहे पुलिस की बात करी जाए चाहे पी-ए-सी की बात करी जाए बैरिकेटिंग्स लगाई गई है जिससे जब बुख्यमंतरी योगी आधितनात यहां पर आए तो कोई भी इस रास्ते से ना आ आपाया सामने की तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं कि जो भारी संक्या में पुलिस बर लगाया गया है पुलिस के जो तमाम बड़े आला अधिकारी है वो भी यहाँ पर मौझूद है आसपास के एरिया को धुला जा रहा है चमकाया जा रहा है आप देखे एक बड़ी जो पुलि पुलिस प्रशातन की भी पूरी कोशिश है कि सभी तयारियों का जाइज़ा लिया जाये तमाम जो पुलिस अधिकारी हैं सुभा से ही यहाँ पर लगे हुए हैं और उसी के सासात आप देखिए किस तरीके से आसपास के एरिया को कवर किया जा रहा है कोकि सभी को पता है कि प्रधानमंती नरेंदर मोदी का 30 दिसंबर को एक दौरा प्रस्तावित है रोडशो करेंगे तमाम तरीके की तैयारियों को आप देख सकते हैं अंतिव रूप दिया जा रहा है क्योंकि एक दिन में यानि 30 दिसंबर को प्रधानमंती नरेंदर मोदी अयोध्या में हजारो करो की सौगात देने का काम करेंगे आज मुक्खे मंतरी योगी आदितनात हनमान गड़ी पहुंचेंगे राम लला के दर्शन करेंगे और तमाम अधिकारियों को आगे की जिम्मेदारियों का निर्देश देने का काम करेंगे जब प्रधान मंतरी 30 दिसंबर को यहां पर मौजू पूद रहेंगे आयोध्या से वीडियो जनलिश हरियों के साथ संदीब खेर भारस समचार